देश के विपक्ष का एक आचरण बन गया है कि सरकार के किसी भी मुद्दे को जाति धर्म से जोड़ दिया जाए और तुष्टिकरण की राजनीति शुरू कर दी जाए। BJP नीत केंद्र सरकार ने वन नेशन वन इलेक्शन की बात की है, लेकिन विपक्ष और उसमें भी Aam Aadmi Party ने इसका विरोध करना शुरू कर दिया है और आप में खलबली मच गई है। जो आप भ्रष्टाचार को राजनीति से खत्म करने की बात करती थी, जो चुनाव सुधार की बात करती थी, वही अब BJP के वन नेशन वन इलेक्शन के कदम का विरोध कर रही है। राजनीतिक व्यवस्था ऐसी कि अपने विचारों से आप भटक गई है। क्या है खबर, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल Aam Aadmi Party ने देश के एक चुनाव एक विचार को पूरी तरह से खारिज किया है। BJP की ओर से वन नेशन वन इलेक्शन के लिए एक समिति के गठन पर Aam Aadmi Party ने कहा कि भारत में वन नेशन वन इलेक्शन को लागू करना व्यवहारिक तौर पर संभव नहीं है। आपके बरबोले राज्यसभा सांसद Sanjay Singh ने ट्वीट कर कहा कि वन नेशन वन इलेक्शन पर Modi सरकार की कमेटी डमी कमेटी है। राज्यसभा में विपक्ष के नेता खड़गे जी को इस कमेटी में न रखना उनका घोर अपमान है। इस कमेटी का कोई औचित्य नहीं। India गठबंधन से घबराए Modi ji one nation one election के नाम पर नकली बहस चला रहे हैं। वहीं आपके मुख्य प्रवक्ता मलविंदर सिंह कंग ने कहा कि भारत विभिन्न राज्यों जिसमें रहने वाले विभिन्न धर्मों, जातियों, समुदायों और भाषाओं के लोग का एक संघ है, लेकिन BJP का विचार एक राष्ट्र एक चुनाव, एक राष्ट्र एक पार्टी, एक राष्ट्र एक धर्म और एक राष्ट्र एक भाषा है, जो देश के संविधान और लोकतंत्र के सार के खिलाफ है। BJP INDIA ब्लॉक और उसकी ताकत से डरी हुई है। उन्होंने कहा कि वैचारिक मतभेदों के बावजूद विभिन्न पार्टियां एक साझा मंच पर एक साथ आई है। हमें भारत के 140 करोड़ लोगों का प्रतिनिधित्व करना है और अपने राष्ट्र के लोकतंत्र को बचाना है। उन्होंने कहा कि पांच प्रमुख राज्यों मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना और मिजोरम के चुनाव नजदीक आ रहे हैं, लेकिन BJP अपनी जमीन खोती जा रही है। ध्रुवीकरण और नफरत की राजनीति भी विफल हो रही है, जिसके कारण BJP सभी राज्यों में बुरी तरह हार रही है। इसलिए प्रधानमंत्री Modi घबराए हुए हैं और चुनाव प्रक्रिया को प्रभावित करने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं मलविंदर कंग ने वन नेशन वन इलेक्शन का समर्थन करने के लिए शिरोमणि अकाली दल पर जमकर हमला बोला। कंग ने कहा कि शियद को देश, देश के लोगों, पंजाब और सिख धर्म की परवाह नहीं है, वो केवल अपने राजनीतिक, वित्तीय और व्यक्तिगत हितों से प्रेरित हैं। तो देखा आपने कैसे PM Modi के इस मास्टर स्ट्रोक से आपकी बेचैनी बढ़ गई है। आपको समझना होगा कि वो सिर्फ राजनीतिक हितों की चिंता करेंगे तो उन पर से देश के लोगों का विश्वास खत्म हो जाएगा। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।